नमस्कार, Capital TV उत्तर प्रदेश के खास शो यूपी का दंगल में आपके साथ में फरहा सिद्दीकी। अपने शो यूपी का दंगल में हम हर रोज आपको रूबरू कराते हैं सूबे की सियासत से। आज बात करेंगे Jamiat Ulema-e-Hind के अध्यक्ष maulana arshad madani के बेतुके बयान की, जिसमें उन्होंने कोएड एजुकेशन का विरोध किया और लड़कियों के लिए अलग से स्कूल और कॉलेज खोलने की वकालत कर डाली। Arshad madani यही नहीं रुके, बल्कि उन्होंने इस मौके पर गैर मुस्लिमों को भी ये सलाह दे डाली कि उन्हें भी अपनी बेटियों को कोएड एजुकेशन देने से बचना चाहिए। उनके इस बयान के बाद अब इस पर जमकर बवाल हो रहा है, जहां कुछ मुस्लिम धर्मगुरु उनके बयान के समर्थन में उतर आए, तो वहीं कुछ लोग इसे तालिबानी सोच वाला बताकर उनके खिलाफ कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। इसी पर ज्यादा बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, Arshad madani का जिस तरह का ये बयान आया, कोएड एजुकेशन को सब चीजों के लिए उन्होंने जिम्मेदार बता दिया, किस तरह देखा जाए उनका ये बयान? हालांकि कुछ मुस्लिम धर्मगुरु तो समर्थन कर रहे हैं, लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जो विरोध में उतर आए।
देखिए, बेसिकली लोग कह रहे हैं भाई ये तालिबानी सोच है। पहली चीज इसको क्लियर कर लीजिए कि ये तालिबान दरअसल यही देवबंदी है। ये Jamiat Ulema-e-Hind के मदरसे से ही ये तालिबान तैयार होता है। इसका आइडियोलॉजिकल रूट यही है। इसलिए जो बहकी बहकी बातें कर रहे हैं कि भाई तालिबानी की, की तरफ बोल दिया तालिबान, अरे भाई तालिबान यही है। Absolutely there is no difference between Taliban and Jamiat Ulema-e-Hind. ये देवबंदी पूरे पाकिस्तान में, अफगानिस्तान में ये देवबंदी मदरसा है, उसी में ये तालिबान तैयार होते हैं और उसी में देवबंदी मदरसों में पढ़ने वाले जो लड़के तैयार हो रहे हैं उन्हीं को कहते हैं तालिब, राइट? और ये तालिब से तालिबान, तो ये तो बेसिकली जो कट्टरपंथ जो तालिबान का है तो उसका गोमुख यही है। This is the original place.
लेकिन ये यहाँ पे जिस तरह से करने की कोशिश कर रहे हैं, क्या कुछ असर होगा इसका? ये तालिबान बनाना चाह रही है भारत को दूसरा,
अब देखिए, असर तो हो गया, असर तो ऑलरेडी हो गया।
उन्हीं पे होगा।
असर तो ये होगा कि आपने बैठे बिठाए भारतीय जनता पार्टी के हाथ में एक और फुल टॉस बॉल आपने फेंक दिया और भारतीय जनता पार्टी चौके छक्के लगाएगी इसके ऊपर।
एक और मुद्दा दे दिया।
वो क्यों लगाएगी इसको समझ लीजिए।
ये Jamiat Ulema-e-Hind के दोनों जो मदनी साहब हैं, Arshad Madani और महमूद मदनी साहब, महमूद मदनी तो समाजवादी पार्टी में मंत्री रहे हैं। ये समाजवादी पार्टी कहाँ जाएगी अब? बिना Jamiat Ulema-e-Hind के हिंदुस्तान में सेकुलर वोट इकट्ठा कैसे होगा? ये सब तो वोट के ठेकेदार हैं। और आप ऐसे वक्त बोल रहे हैं कि जब ऑलरेडी उफान है और भारतीय जनता पार्टी हिंदुत्व के मुद्दे के ऊपर यूपी का चुनाव लड़ने के लिए बिल्कुल इन्होंने अपना इंटेंशन क्लियर कर दिया है कि राम मंदिर होगा तो जनसंख्या कानून होगा, तो आर्टिकल 370 होगा, तो ये टेररिज्म होगा, ये आतंकवाद, धर्मांतरण होगा, ये तो ऑलरेडी भारतीय जनता पार्टी, और ऊपर से आपने तालिबान का एलिमेंट जो है आपने डाल दिया।
आतंकवाद और धर्मांतरण,
अब लोग कह रहे हैं कि भाई हम तो अरेस्ट करेंगे,
हम्म,
डिप्टी सीएम का बयान आ गया
बयान आ गया केशव प्रसाद मौर्य का।
कि भाई हम तो अरेस्ट करेंगे, मोहसिन रजा का बयान आ गया, मुख्तार अब्बास नकवी का बयान आ गया, सारे लोग उसके पीछे पर।
जी,
भाई एक तो बेहूदी वाली बिल्कुल हिंदुस्तान में जिस चीज की कोई अहमियत नहीं है, कोई सुनने वाला नहीं है, लेकिन आपने कह दिया और आपके जितने चेले चपाटी जो मौलवी मौलाना इलेक्शन के समय जो लिफाफा के इंतजार में बैठे रहते हैं मस्जिदों के अंदर में, मदरसों के अंदर में कि कब जो है लिफाफा आएगा, वो आगे सामने कि नहीं नहीं बड़ा अच्छी बात, सही बात कह रहे हैं।
अहमियत नहीं है, हम्म
अरे भाई सही बात कैसे कह रहे हैं? आपने इस बयान को दे करके इमीडिएटली इस बात को साबित कर दिया कि नितिन पटेल जो गुजरात के डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने जो बात कही वो बिल्कुल सौ फीसदी सही है। नितिन पटेल ने क्या कहा था कि जब तक हिंदुत्व है, जब तक हिंदू बहुसंख्यक है, हिंदुस्तान में संविधान रहेगा, डेमोक्रेसी रहेगी, बाकी सारा चीज रहेगा, रूल ऑफ लॉ रहेगा, अधिकार रहेगा, न्याय रहेगा, जस्टिस रहेगा। और जिस दिन सत्ता और संख्या हिंदुओं की कम हो जाएगी उस दिन ये सब कुछ खत्म हो जाएगा, बिल्कुल ही चौपट हो जाएगा। यही बात तो ये कर रहे हैं, मदनी साहब ने तो यही कहा।
हम्म।
और
लेकिन ये कैसे समझाया जाएगा इनको कि संविधान से चलता है देश, शरिया कानून से नहीं चलता है।
आपने देखा नहीं टेलीविजन पे उसके एक ऑफिस बेरर आए हुए थे, Jamiat Ulema-e-Hind के कोई गुलजार समथिंग समथिंग और गुलजार आदमी कोई थे, वो साफ साफ कह रहे हैं कि भाई हम हिंदुस्तान के संविधान को नहीं मानते, हम मुसलमान हैं, हम तो शरीयत को मानते हैं।
गुलजार आजमी, तो फिर हिंदुस्तान में हैं क्यों ऐसे लोग? उनको तो बाहर करना चाहिए।
अरे भाई हिंदुस्तान में तो यही तो ढकोसलाबाजी है। मैं तो बार बार कहता हूं कि ये Jamiat Ulema-e-Hind वाले लोग, ये Arshad Madani, महमूद मदनी, ये गुलजार आजमी, ये तमाम लोग और इनके साथ जितने जो भोपू हैं जो कह रहे हैं कि हम मुसलमान हैं, शरीयत मानेंगे, मोदी सरकार को इमीडिएटली ये ऐलान कर देना चाहिए कि भाई इन लोगों के ऊपर शरीयत जो है पूरी तरह से लागू हो जाए।
पूरी तरीके से लागू हो जाए। ये नहीं चलेगा कि आप पर्सनल लॉ शरीयत का मांगेंगे, क्रिमिनल लॉ जो है वो हिंदुस्तान के संविधान का मानेंगे।
हम्म।
तो फिर ये गड़बड़ करें, झूठ बोले, पकड़े जाएं, लगाइए कोड़े इनके शरीर के ऊपर, काटिए इनके हाथ। जब चोरी करते हुए पकड़े जाएं तब इनके होश अकल जो है ठिकाने आएंगे। बकवास चल रहा है, हम मुसलमान हैं तो हम शरीयत को मानेंगे, तो इनको तो पूरी तरीके से बनवा देना चाहिए।
अरे मुसलमान है, शरीयत माननी है तो अपने घर तक रखिए ना उसको,
अरे घर तक नहीं रखना चाहते ना ये।
बाकी और लोगों पे क्यों जबरदस्ती थोपना है उसको?
ये तो ये तो ये तो चुनाव के दौरान जो है ये तो एक प्लेयर बनना चाह रहे हैं।
हाँ, यूपी इलेक्शन है ना अब, इसीलिए।
अभी यूपी इलेक्शन है, इस तरह का कंट्रोवर्शियल भाई arshad madani का कितने लोग जानते हैं? हम लोग जर्नलिस्ट हैं, पॉलिटिक्स पर नजर रखते हैं तब तो ठीक है, लेकिन मैं तो ये मैं, मैं तो बार बार इस बात को कि इसको देखने वाले, प्रोग्राम देखने वाले लोग, माने आप ये समझ लीजिए कि अस्सी फीसदी लोग arshad madani को बारे में जानते तक नहीं होंगे है कौन, लेकिन इन्होंने बयान दे दिया।
हम्म, बाकी नॉर्मल लोग बहुत कम जानते होंगे।
और मैं देख रहा था समाजवादी पार्टी के स्पोक्स पर्सन वो सामने आए, मीडिया वाले गए, बोले भैया बताओ ये तो सेक्युलरिज्म के ऊपर खतरा आ गया।
ऐसा बयान दे दिया।
आप तो कहते हो भाई भारतीय जनता पार्टी वाले तालिबान हैं, आरएसएस वाले तालिबान हैं, वो चल रहा है आजकल डिसमेंटलिंग हिंदुत्व, पता नहीं क्या क्या इस देश के अंदर में। ये कविता कृष्णन, ये जैसे तालिबान का की खबरें आने लग गई, ये सारा ये जो दलाल मीडिया है, ये जो सेकुलर पार्टीज के पैसे पे पलने वाले ये दलाल किस्म के पत्रकार जो होते हैं, उन्होंने कहने से भाई कि हिंदुस्तान में भी तालिबान है, ये आरएसएस बीजेपी वाले भी तालिबान है, लीजिए, सब अपने अपने बिल में घुस गए। arshad madani के बयान के ऊपर कोई कुछ नहीं बोलेगा। समाजवादी पार्टी वाले के पास मीडिया वाला पहुंच गया कि भैया तुम्हारे लोग हैं यूपी में, तो तुम्हारे को ही मुस्लिम वोट मिलेगा, उन्हीं लोगों के जरिए मिलेगा, यही कंपेनर हैं तुम्हारे।
उन्हीं के जरिए
और ये तो कह रहे हैं कि भाई लड़के लड़की को जो है वो एक साथ स्कूल में नहीं, उससे बदचलन हो जाते हैं
हम्म, अश्लीलता फैलती है।
बच्चे, लड़के लड़कियां एक स्कूल में एक साथ पढ़ रहे हैं, इन जिसको कहिए नामुरादों को अश्लीलता नजर आती है। लड़का लड़की एक साथ इनको नजर आता है तो वो अश्लीलता है। ये कितनी घटिया, कितना, ये तो स्टोन एज में रहने वाले लोग हैं। ये किस जहनियत, किस गंदगी से ये लोग जो है अपना जीवन यापन कर रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा है। इतनी नीचता। और उसके बाद समाजवादी पार्टी का ये बोला कि देखिए वो जो arshad madani साहब हैं वो ऑर्गेनाइजेशन चलाते हैं, ये उनकी अपनी पर्सनल ओपिनियन हो सकती है। अरे ये बात किसी और ने कहा होता, कोई शंकराचार्य कह दिया होता, अभी सबसे पहले ये सारे तमाम लोग कूद करके आ गए होते कि ये देखिए यही तालिबान है, ये तालिबान है, और ये पता नहीं ये
ये हिंदुत्व का एजेंडा और ये आरएसएस और ये सब।
ये हाँ ये सारा ये अब बताइए, अभी अगर ये बात समझिए, अगर ये काम किसी शंकराचार्य ने, किसी आरएसएस के लीडर ने ये बात को कह दिया होता,
हम्म। हम्म, तो सब कूद गए होते उसमें।
अभी तो देश में दूसरा सब कुछ बंद, बाकी Twitter Facebook सब जगह सब काम बंद, ये धंधेबाज लोग जो है वो लिफाफा खोर सब, ये सब लोग कूद गए होते, ये जो टूल किट गैंग है ये सब कूद गया होता कि मैं तो अपनी बेटी को को एजुकेशन में भेजूंगी, मैं तो तस्वीरें निकल, एक से एक तमाशा चालू हो गया होता। Arshad Madani का नाम सुनते सांप सूंघ गया, एक बयान, कोई कंडेमनेशन नहीं। कहाँ है भाई राहुल गांधी, कहाँ है राहुल गांधी? ये चोरी चोरी चुपके चुपके सोनिया गांधी इसी Arshad Madani से मिलती हैं कि किसी तरीके से वो हमें, हमारे ऊपर जो है उसको कहते हैं कि नजर करम रहे कि भाई आप जो हैं हमारे वोट को करवाएं, ये करवाएं, ये दलाली का काम। तो ये जो बयान आया है इसको कहते हैं, एक मुहावरा है, आ बैल मुझे मार।
वही काम किया Arshad Madani ने।
Arshad Madani ने वही काम कर दिया है। ठीक अभी बीजेपी का कैंपेन जो है वो उठ रहा था, उसको आप और आपने उसको उफान दे दिया, जो माने आग में जो है घी डालने का काम। और बेशर्मी देखिए, अपना तो लिहाज करो ना, कम से कम देश में जो मुस्लिम समाज के लोग रह रहे हैं कम से कम उनकी इज्जत का भी ख्याल करो। जब टेलीविज़न पे चेहरा लेकर के आ जाते हो ये कहने के लिए कि ये इस्लाम में, कुरान में ये कहा गया है कि लड़का लड़की साथ में नहीं, ये आग और लकड़ी का रिश्ता होता है, लड़का और लड़की में जल जाएंगे, और उसके बाद आप कहते हो कि भाई हम शरीयत कानून को लागू करेंगे। और कहाँ है भाई शाहीन बाग गैंग? ये पाकिस्तानी पैसे पे जो शाहीन बाग में चल रहा था, भारत का नक्शा बना करके बाबा भीमराव अंबेडकर की तस्वीर और संविधान बचाने वाले,
संविधान।
ये बोलेंगे नहीं अब कि संविधान को वो जला रहा है, संविधान को मान नहीं रहा है। वो कह रहा है कि भाई हिंदुस्तान में संविधान, हम मुसलमान हैं, संविधान नहीं मानेंगे, हम तो मानेंगे शरीय कानून।
तो ये तमाम लोग जो
तो ऐसे लोगों को ही तो तालिबान भेजने की जरूरत है।
अरे भाई ये शाहीन बाग, ये तालिबान वाले वो भाई वहां तो जाएंगे नहीं, दे नो इट,
हाँ, वहां ही भेज देना चाहिए उनको, ये यहाँ बनाएंगे तालिबान।
ये दे नो इट बनाएंगे क्या, दे नो इट। वहां जाएंगे पंद्रह दिन रह नहीं पाएंगे वहां पे। तालिबान के रिजीम में ये कहते जो यही लोग हैं जो कहते आज़ादी, मतलब जहन्नुम को इन लोगों ने आज़ाद मुल्क का नाम दे दिया है। हिंदुस्तान के संविधान के तहत आप रह रहे हो, इतनी बकवास लोग सुन भी लेते हैं। गलती से आप किसी ऐसे मुल्क में होते जहां डेमोक्रेसी नहीं है, हिंदुस्तान की तरह समाज नहीं है, हिंदुस्तान की तरह संविधान नहीं है, और जहां हिंदुओं की तरह उसको कहते हैं कि कोऑपरेट करने वाले, एडजस्ट करने वाला पॉपुलेशन नहीं होता, सीधे टांग दिए गए होते। चाइना में जाकर के इस तरह की बकवास करके देखिए, ये जो है ना सारा ज्ञान शरीयत का जो है वो सब जो कहते हैं कि साइड में ही चला जाएगा। तो इस तरह के चीज़ों को इग्नोर करने की ज़रूरत है। लेकिन चूंकि चुनाव का समय है और ऐसी बातें अगर आप
तो अभी तो बीजेपी तो बिल्कुल इग्नोर नहीं करेगी।
बिल्कुल नहीं करना चाहिए। और चूंकि आपने बिल्कुल पेनल्टी स्ट्रोक आपने दे दिया, तो अब क्या चाहते हैं भाई, भारतीय जनता पार्टी वाले पेनल्टी स्ट्रोक पेनल्टी ना मारे, ये तो सीधे सीधी गोल का मसला है। तो ये ऐसा बयान है जिसको सारा विपक्ष, ये लुटियन गैंग, ये दलाल किस्म के पत्रकार इसको अंडर प्ले करेंगे। बिल्कुल ऐसा ऐसे एक दो दिन में कर देंगे जैसे arshad madani ने कुछ कहा ही नहीं। तो ये मसला है।
डॉक्टर साहब चले, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ने के लिए।
धन्यवाद।
तो Jamiat Ulema-e-Hind के अध्यक्ष maulana arshad madani ने अपने बयान में मुस्लिम लड़कियों के अपना धर्म छोड़ने पर चिंता जताई। उन्होंने कहा कि ऐसी मुस्लिम लड़कियों की तादाद बढ़ रही है जो अपना धर्म छोड़ रही हैं, लेकिन इसके पीछे की जो वजह उन्होंने बताई वो बड़ी ही बेतुकी है और उस पर बवाल होना भी लाजमी है। तो अगर आपको हमारे प्रोग्राम पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और उत्तर प्रदेश चुनाव से जुड़ी हर खबर को जानने के लिए Capital TV के साथ साथ Capital TV उत्तर प्रदेश को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।